चार किस्म की लिपस्टिक्स जो है ना इसमें रिसीव होती हैं। मैंने ये जो पिंक शेड है ना वो मंगवाया था इसमें, क्योंकि मैं ज़्यादा पिंक शेड यूज़ करती हूँ, रेड वाला। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज हम जी लिपस्टिक्स का रिव्यू करने जा रहे हैं और लिपस्टिक्स हैं जी वो जो लॉन्च की है nishoo khan ने। nishoo khan को कौन नहीं जानता, जो मेकअप करने का शौक़ रखते हैं ना उनको nishoo khan का ज़रूर पता है। वो एक बहुत अच्छी यूट्यूबर हैं और उन्होंने अपने ब्रांड की लिपस्टिक्स लॉन्च की हैं और वो लिपस्टिक्स हैं जी ये वाली khais की लिपस्टिक है, इनके ब्रांड का नाम है khais. इसको आज हम टेस्टिंग करेंगे, इसकी पैकेजिंग की बात करेंगे, इसको हमें बाय करना चाहिए या नहीं, ये ट्रांसफ़र प्रूफ है या नहीं, इन सारी चीज़ों पे हम बात करेंगे। इसके मुख्तलिफ शेड्स देखेंगे कि ये अप्लाई करने के बाद आपके फेस पर कैसी लगती हैं। तो जी अब बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले जी हम इसे इसकी पैकेजिंग की बात कर लेते हैं। इसकी जो पैकेजिंग है ना वो कार्डबोर्ड की है, बहुत ही खूबसूरत पैकेजिंग है, पैकेजिंग पर बहुत इन्वेस्ट किया गया है। और इसको ऑर्डर करने के बाद ये मुझे तकरीबन दो दिन में ही रिसीव हो गई थी। ठीक है जी, अब मैं इसे खोल के दिखाती हूँ। ये इस तरह के पैकेट में आती है, ये देखिए इस तरह। और इसके अंदर ये खूबसूरत सा कार्ड है जिसमें ये आपको thank you कर रहे हैं कि आपने इनसे शॉपिंग की है और इसके जो है बारे में रिव्यू जो है ना वो आप इनकी वेबसाइट पर शेयर कर सकते हैं। और इसके बाद ये देखिए जी, ये है जी इसकी पैकेजिंग और यहाँ से ये ओपन होती है। ये देखिए इतनी खूबसूरत इसकी पैकेजिंग बनाई गई है ना, मतलब आप इस बॉक्स को ज्वेलरी रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं, छोटी छोटी चीज़ों के काम आ सकता है, छोटी छोटी मेकअप प्रोडक्ट्स आप इसमें रख सकते हैं बाद में भी। ठीक है, ये देखिए चार किस्म की लिपस्टिक्स जो है ना इसमें रिसीव होती हैं। मैंने ये जो पिंक शेड है ना वो मंगवाया था इसमें, क्योंकि मैं ज़्यादा पिंक शेड यूज़ करती हूँ, रेड वाला और न्यूड ज़रा कम यूज़ होते हैं, तो पिंक शेड जो है ना वो मैंने मंगवाया था। जो अब अब ना इसके में से आपको लिपस्टिक निकाल के जो है दिखा देते हैं। ठीक है जी, इस तरह का पर्स टाइप है, छोटा सा क्यूट सा, उसमें हमें ये चारों शेड्स मिल जाते हैं जी। फर्स्ट शेड है जी महागुल, ये देखें बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत पिंक कलर है ये। ठीक है, ये देखें फर्स्ट शेड ये है और सेकंड शेड है जी मीना गुल। ये देखें ये लगती छोटी सी है लिपस्टिक, लेकिन ये फोर एम एल की अच्छी खासी क्वांटिटी है जो इसमें दी गई है हमें। मतलब इसे अगर आप सिक्स मंथ तक रेगुलर भी यूज़ करें ना तो ये ख़त्म नहीं होगी। ठीक है, इसके बाद है जी ये शेड, इस शेड का नाम है जी चांद गुल। हर शेड की जो है ना वो अपनी एक खासियत है। इसके पीछे इन्होंने अपने नेम का जो है ना वो करवाया गया है स्टैम्प nishoo khan का nk। ठीक है, बहुत ही खूबसूरत हैं ये लिपस्टिक्स, थोड़ी सी प्राइसी हैं क्योंकि एक्सपेंसिव हैं और वो ज़ाहिर सी बात है ये एक ब्रांड है इंटरनेशनल लेवल के, तो थोड़ी बहुत एक्सपेंसिव तो ये होंगी ही लाजमी। ठीक है जी, इसके बाद है जी नाज़गुल, ये देखिए। ठीक है, अब बारी बारी इन शेड्स को टेस्ट कर लेते हैं कि ये अप्लाई करने में कैसी हैं।
वैसे मैं इनको पहले यूज़ कर चुकी हूँ। सबसे पहले जी हम नाज़गुल को अप्लाई करने जा रहे हैं अपने लिप्स के ऊपर। ये देखिए हमने मैंने फुल मेकअप किया हुआ है, लेकिन मैंने लिपस्टिक कोई अप्लाई नहीं की हुई। इस तरह से है ये। मैंने इस तरह की लिपस्टिक आज से पहले कभी नहीं देखी, इतनी खूबसूरत है ये। और इस तरह का इसका एप्लीकेटर होता है, ये देखें कितना खूबसूरत एप्लीकेटर है। मतलब आपको ज़रूरत ही नहीं है कोई भी लिप लाइनर लगाने की कि आपको अपने लिप्स को डिफाइन करना पड़े। इसी तरह आप रख के लगा लेंगे और इतनी ज़बरदस्त तरीके से ये अप्लाई हो जाएगी। ठीक है जी, ये देखें ये इसका न्यूड सा मतलब शेड है, लाइट सा शेड है ये, और ये क्रीमी है, बहुत ज़्यादा क्रीमी है लिपस्टिक्स, लेकिन ये ड्राई होने के बाद ना ये बिल्कुल मेट हो जाती हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये फैलती भी नहीं है और ये ट्रांसफ़र प्रूफ है। ठीक है, तो अब हम देखेंगे ये ट्रांसफ़र प्रूफ है या नहीं। इसको अप्लाई करके थोड़ा सा हम इसको ड्राई होने देंगे दो से तीन मिनट के लिए, बल्कि एक मिनट के अंदर ही ये ड्राई हो जाएगी। ठीक है, और खुशबू इसकी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी खुशबू है इसकी। ठीक है, अब मैं इसको वेट कर रही हूँ ज़रा कि ये ड्राई हो जाए। ये देखते देखते ही ना ये ड्राई हो जाएगी और इसको हम लोग देखेंगे कि ये ट्रांसफ़र होती है या नहीं होती। ठीक है, वैसे मुझे लगता है ये ट्रांसफ़र नहीं होगी। और मैंने पहले भी इसे अप्लाई किया है, काफ़ी देर तक के तकरीबन छः सात घंटे तक ना मेरे लिप्स पर रही है ये लिपस्टिक, रिमूव नहीं हुई बल्कि बल्कि और जो है ना खाना शाना भी मैंने खाया है इसको लगा कर, तो बिल्कुल भी ये रिमूव नहीं हुई। ठीक है जी, हल्की सी ये ड्राई हो चुकी है और अब इसको ना टेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए तो बिल्कुल लाइट सा, ये मेरी मेहंदी लगी हुई है। ठीक है, तो ये बिल्कुल लाइट सा जो है ना कलर है ना, इसलिए ये ट्रांसफ़र बिल्कुल नहीं हुई। देखिए किस कदर खूबसूरत लग रही है लिप्स के ऊपर। कोई भी शेड आप पिंक वाला लगा लेंगे ना किसी भी मेकअप के ऊपर तो वो आपकी स्किन के ऊपर बहुत अच्छा लगेगा। एशियन स्किन टोन्स के मुताबिक ये लिपस्टिक्स बनाई गई हैं। अब हम जी सेकंड वाली ट्राई कर लेते हैं। ये तो बिल्कुल ही लाइट शेड है और ये है जी चांद गुल। और इसके बाद ना मैं इसको रिमूव करके तो फिर आपको इसे अप्लाई करके दिखाती हूँ। जी अब हम चांद गुल को ट्राई करने जा रहे हैं। ये लिपस्टिक रिमूव नहीं हो रही थी, बहुत टाइम लगा इसको रिमूव करने में, मतलब बहुत पक्की है। मैंने हालांकि मेकअप रिमूवर यूज़ किया था कि इजीली रिमूव हो सके, लेकिन वो रिमूव ही नहीं हो रही थी। आ, मतलब इस कदर ज़बरदस्त ये लिपस्टिक है कि ईज़िली आपकी स्किन से रिमूव नहीं होती। ठीक है, अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये उससे भी लाइट शेड है। और इसको मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल लाइट सा शेड है ये, मतलब एक किस्म की न्यूड में ही आ रहा है कि बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा लिप्स पे लगा हुआ कि अगर आप ऑफिस गोइंग हैं या आप कॉलेज गोइंग हैं और यूनिवर्सिटी गोइंग हैं तब भी आप इसे इजीली अप्लाई कर सकती हैं और इसे लगा के चले जाएं, आपकी लिप्स पर लिपस्टिक भी रहेगी और आपको फील भी नहीं होगा कि कोई आपने हैवी भारी भरकम मेकअप कर लिया है। ठीक है जी, ये देखो ये तो I think कि बिल्कुल भी ट्रांसफ़र नहीं होगी ये। इसको ड्राई करने का थोड़ा सा वेट करते हैं और इसको ये देखिए जी, बिल्कुल भी ये ट्रांसफ़र नहीं हो रही, मतलब ये ट्रांसफ़र प्रूफ है। ये तो वैसे लाइट सा शेड है ना, तो ये ट्रांसफ़र भी नहीं होगा, ठीक है। और अब इसके बाद जी हम नेक्स्ट शेड ट्राई करते हैं। ये ज़रा तड़कता भड़कता शेड है, आ, कुछ ग्लिटर से चंक्स इसमें फील हो रहे हैं मुझे। ये है महागुल, ठीक है। इसे अप्लाई करते हैं और इसको देखते हैं कि ये ट्रांसफ़र होती है या नहीं। पहले मैं इसको ज़रा रिमूव करके आती हूँ, फिर उसके बाद हम मैं इसको अप्लाई करूँगी, ठीक है। चलिए जी, इसको मैंने रिमूव कर लिया है और सॉरी, ये मैं महागुल को अप्लाई करने जा रही हूँ, ठीक है। सबसे जो तेज़ शेड है ना इन चारों लिपस्टिक्स में, मैं उसे अब अप्लाई करने जा रही हूँ अपने लिप्स के ऊपर। ये देखिए, इसका तो खूबसूरत ये शेड है। और सबसे बड़ी बात है कि इसका एप्लीकेटर बहुत अच्छा है, मतलब फटाफट आपकी लिपस्टिक जो है ना वो लग जाती है बगैर किसी लिप लाइनर के। और गर्मियों में तो ये आपका फुल मेकअप कर देगी ये लिपस्टिक, ठीक है। ये देखिए, ये ज़रा तेज़ है शेड ना, मतलब किसी शादी वगैरह में जाना हो ना तो आप इसे अप्लाई कर लें, बहुत खूबसूरत लगेगा ये। और इसमें कुछ ग्लिटर टाइप भी है, मतलब ये कैमरे पे तो फील नहीं हो रहा लेकिन ये शाइन बहुत कर रहा है, ठीक है जी। अब इसको टेस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा ड्राई करने के बाद। अब इसे जी टेस्ट करते हैं। आ, ये देखिए जी, ये जो है ना ये हल्का सा ट्रांसफ़र हो रहा है। ये शायद कैमरे पे नज़र नहीं आ रहा, लेकिन ये थोड़ा सा डार्क शेड है तो ये ज़रा ट्रांसफ़र हो रहा है। बाकी जो दो शेड्स इससे पहले अप्लाई किए थे वो ट्रांसफ़र नहीं हो रहे थे। ये देखिए, और ये भी बहुत खूबसूरत है, किसी शादी वगैरह में जाने के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। अब इसको रिमूव करते हैं और लास्ट वाली लिपस्टिक को ट्राई करते हैं और उसके बाद जो है ना मैं आपको अपना बताती हूँ कि इसको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। ओके जी, इसके बाद जी हम अप्लाई करेंगे मीना गुल को, ठीक है। मैं इसे रिमूव करके आती हूँ। तो जी यहाँ पर मैंने रिमूव कर लिया है, लेकिन ये बड़ी मुश्किल से रिमूव होती है भाई, मतलब बड़ी मुश्किल से ये रिमूव हुई है और हल्का सा स्टेन जो है ना अभी भी मेरे लिप्स पे फील हो रहा है। और इसके बाद जी मैं अप्लाई करने जा रही हूँ मीना गुल को, ठीक है जी। इसको ओपन कर लेते हैं, ओपन करके इसे अप्लाई करते हैं। ये सबसे फेवरेट शेड है मेरा, मतलब ये ना लाइट है और ना ये डार्क है, मतलब बिल्कुल मुनासिब सा शेड है। अगर कोई हल्का सा ओकेजन आपकी फैमिली में होना, आप इसे इजीली कैरी करके लगा के चले जाएं और खाना शाना खाएं, जो मर्ज़ी करें, ये बिल्कुल भी आपके लिप्स से रिमूव नहीं होगी। ये देखिए, बहुत प्यारा शेड है ये।
ये देखें, और ये भी ट्रांसफ़र नहीं हो रहा, लाइट सा बस इसने ना ये स्टेन छोड़ा है। ये देखिए लाइट सा इसने ना, ये कोने से थोड़ी सी गीली थी क्योंकि मैंने इसे ड्राई होने का वेट नहीं किया, तो इसने हल्का सा यहाँ पे स्टेन छोड़ा है, ठीक है। तो अब जी कर लेते हैं फाइनल ओपिनियन की बात कि ये वर्थ बाइंग है या नहीं। ये बिल्कुल वर्थ बाइंग है और इनको आप बाय करेंगे तो आप याद करेंगे कि कोई चीज़ आपने यूज़ की थी, कोई लिपस्टिक आपने कोई अच्छी ज़िंदगी में ना यूज़ की है, ठीक है। ये लेकिन थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, मतलब आम लोगों के हिसाब से हर बंदा इसे बाय नहीं कर सकता क्योंकि तकरीबन सात आठ सौ रुपये की आपको एक लिपस्टिक पड़ जाती है। लेकिन अगर आप इसे बाय कर लेंगे ना तो ये आराम से आपकी छः सात महीने जो है ना वो निकाल लेंगे और बहुत होते हैं छः सात महीने। दिखने में ये छोटी हैं लेकिन इसमें क्वांटिटी उतनी ही है जितनी एक बड़ी लिपस्टिक में होती है, सबसे बड़ी बात ये है, ओके। और इसको मैं दोबारा ज़रूर बाय करूँगी अगर ये कभी ख़त्म होगी तो। आ, बस थोड़ी सी एक्सपेंसिव है और इसमें मुझे कोई भी ऐसा मसला नज़र नहीं है। सारे शेड्स बहुत खूबसूरत हैं। उम्मीद करती हूँ कि जो दूसरे शेड्स भी हैं ना वो भी इतने ही खूबसूरत होंगे और अप्लाई करने के बाद इतने ही अच्छे लगते होंगे। तो जी उम्मीद करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। तो अपना रखिएगा ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।